चिराग पासवान तो बच्चा है उसको भुजने उजने के लिए नहीं आता है वो हमारा एयर फोर्स स्कूल में पढ़ा था अब उसकी इत्यास हम बता दें आपको एयर फोर्स स्कूल में उसको आड़िमिशन ने लिया पीस पर त्रही होता है विहारी फस्ट का नारा भी दे जितेंगे अब पूछिए दूसरे दरफ एंडिया के परतियासी है सामवी चौधरी वह कभी नहीं जितेंगे उसका बैक्राउंड कहिएगा तो हम बता देंगे जनता को अभी अभी एक लड़का बता रहा था कि राम विलास पासवान के साथ 1977 में हमने बीसी किया 77 में वह स साल एरफोस में नौगरी किया पहली पोस्टिंग मेरी जामनगर हुई यह मैंने अभी कहा था ने टू वाई टू गुजरात के लोग जो होते हैं इसमगलर होते हैं स्मगलर हो सकता कल मेरे उपर एफायर हो जाए आप ऐसा बाती बोल रहे हैं मैं बोलूंगा इसलिए एफायर करते हैं गरीबों के उपर आप भी समझते हो आप मीडिया में हो ना I have got lot of respect for you no doubt in that but I am just putting in your knowledge यह 2x2 की सरकार है की नहीं अधानी हमबानी को कहां सकाव पहुंचा दिया आप जरा सोचो ना है आप तो मीडिया वाले हो आप इसीस को सोचो कि यह 2x2 की सरकार देश को कहां से कहां पहुंचा दिया अब जहां तक सवाल है संश्थिपूर का सनी-हजारी के तो जीतेंगे सबसे जाए यह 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 जहां तक चिराग पासवान का सवाल है वो तो बच्चा है उसको बुझने उजने के लिए नहीं आता है वो हमारा एयर फोर्स स्कुल में पढ़ा था अब उसकी इद्यास हम बता दें आपको एयर फोर्स स्कुल में उसको आडमिशन नहीं लिया पीज़ पल बोला नहीं सच्छी बात फोर्स जूट नहीं बोलता है मैं जूट नहीं बोलूंगा जब उनको मुझे डाट दिये रामविलास पासवान के हम जब बीए पास किये थे तो पटना नहीं आया थे आप दिल्ली कैसे आ गया वो उसिमपैसि में डाट है हमने कहा सर मैं तो एफोर्स में लिया आज फौजियों ये यंगेस्टर सब को अगनी वीर दे करके क्या दे रहा है मोधी आप बताएए ना अगनी वीर दे करके हमारा चीफ अफ दियर स्टाफ ने किताब लिखा तो उसको बैंड लगा दिया ये सब उल्टा पूल्टा काम कर रहा है अडानी अमबानी को कहा से कहां पहुंचा दिया ये तो सारा दुनिया दुखरा है अब आप बताओ ना अब फौज में भी लोग ने जा रहे हैं ये यंगेस्टर सब को देखो इसी कितनी उमर होगी सोचिए हम तो 60 साल को क्रॉस कर गए हमने देखा ता उस जमाने में फौज में नौकरी मिल जाती अब आप लिए यहां जहां जहां नितीजी खरे हुए थे हर जगा उसने अपना भी खड़ा कर दिया लेकिन इस वर साथ हैं साथ रहने से क्या होगा वह आप देख लिएगा आप हमसे ज्यादे समझ रही हो लेकिन हम तो एक देश वक्त सिपाई के हसे से बोल रहा हूँ समझ गया है जी मैडम एक दम हंडेट पर्संट होगा बदलाओ समस्ती पूर तो इतिहास रचेगा ये आप देख लिएगा मैडम तमस्ति पूरी स्वारी ती हास रचेगा हमारे साथ थे आपने सुना इन लों ने क्या कुछ का बाके आप भी अपने प्रतिक्रिया कमेंट वक्स में जरूर दे था